नाखुन क्यों बढ़ते हैं? बच्चे कभी-कभी चक्कर में डाल देने वाले प्रस्न कर बैठते हैं. अलपग्य पिता बड़ा दैनिये जीव होता है. मेरी छोटी लड़की ने जब उस दिन पूछ दिया कि आदमी के नाखुन क्यों बढ़ते हैं? तो मैं कुछ सोच ही नहीं सका. हर तीसरे दिन नाखुन बढ़ जाते हैं. बच्चे कुछ दिन अगर उन्हें बढ़ने दे तो मावाप अक्सर उन्हें डाटा करते हैं. पर कोई ये इतने बेहया क्यों हैं? कुछ लाख ही वर्सों की बात हैं. जब मनुस से जंगली था, वन मानुस जैसा, उसे नाखुन की जरूरत थी. उसकी जीवन रक्षा के लिए नाखुन बहुत जरूरी थी. असल में वही उसके अस्त्र थे. दात भी थे. पर नाखुन के बाद ह वस्तूं का साहरा लेने लगा. पत्थर के धेले और पेड की डालने काम में लाने लगा. रामचंद्र जी की वानरी सेना के पास ऐसे ही अस्त्र थे. उसने हड्डियों के अथियार बनाए. इन हड्डी के अथियारों में सबसे मजबूत और सबसे इतिहसिक था देवताओं थे. वे विजई हुए. देवताओं के राजा तक को मनुस्यों के राजा से इसलिए साहता लेनी पड़ती थी कि मनुस्यों के राजा के पास लोहे के अस्त्र थे. असूरों के पास अनेक विध्याय थी. पर लोहे के अस्त्र नहीं थे. साहित घोड़े भी नहीं थे. आरिय विजयी हुए फिर इतियास अपने गती से बढ़ता गया नाग हारे सुपर्ण हारे यक्स हारे गंधर्व हारे असूर हारे रक्षश हारे लोहे के अस्तरों ने बाजी मार ली। इतिहास आगे बढ़ा पलीते वाली बंदुखों ने, कार्तुसों ने, तोपों ने, बमों ने, बम वर्षक वायू यानों ने इतिहास को किस कीचड़ भरे घाट तक गसीटा है, यह सब को मालुम है। नखधर मनुष्य अब एटम बम पर भरोसा करके आगे की ओर चल पड़ा है, पर उसके नाखुन अब भी बढ़ रहे हैं, अब भी प्रिकरती मनुष्य को उसके भीतर वाले अस्त्र से वंचित नहीं कर रही। अब भी वह याद दिला देती है कि तुमारे नाखुन को बुलाया नहीं जा सकता, तुम वही लाख वर्स पहले के नख दंताव लंबी जीव हो, पसू के साथ एक ही सतय पर विचरने वाले और चरने वाले। तत किम मैं हैरान होकर सोचता हूँ कि मनुष्य आज अपने बच्चों को नाखुन ने काटने के लिए डाटता है। मुझे ऐसा लगता है कि मनुष्य अब नाखुन को नहीं चाहता, उसके भीतर बरबर युग का कोई अवसेस रह जाए, यह उसे ऐ सहनिये हैं। मनुष्य की पसूता को जितनी बाहर भी काट दो, वह मरना नहीं जानती। कुछ हजार साल पहले मनुष्य ने नाखुन को सुकुमार विनोदों के लिए उपयोग में लाना सुरू किया था। वाटसायन के कामशूत्र से पता चलता है कि आज से 2000 वर्स पहले का भारतवाशी नाखुनों को जम के समारता था। उनके काटने की कला काफी मनोरंजक बताई गई है। ट्रिकोन, वर्तुलाकार, चंद्राकार, दंतुल, आदी विविद, आकरतियों के नाखुन उन दिनों विलासी नागरिकों के ने जाने किस काम आया करते थे। उनको सिक्थक यानि मोम और अल्क्तक यानि आलता से यत्न पूर्वक रगड कर लाल और चिकना बनाये जाता था। गोड देश के लोग उन दिनों बड़े-बड़े नखों को पसंद करते थे और दक्षनात्ते लोग छोटे नखों को अपनी अपनी रूची है देश की भी और काल की भी लेकिन समस्त अधोगामिनी वृतियों को और नीचे खींचने वाली वस्तूं को भारत वर्स ने मनु मानो चित की भाती मानो सरीर में बहुत सी अभ्यास जन्ने सहज वृतियां रहे गई हैं दिरग काल तक उनकी आशकता रही हैं अतयव सरीर ने अपने भीतर एक ऐसा गुण पैदा कर लिया है कि वे वृतियां अनायास ही और सरीर के अंजाने में भी अपने आप काम करती हैं नाखुन का बढ़ना उनमें से एक है केस का बढ़ना दूसरा है दात का दूबारा उठना तीसरा है पलकों का गिरना चोथा है और असल में सहजात वृतियां अन्जान की स्मृतियों को ही कहते हैं हमारी भासा में भी इसके उधारन मिलते हैं अगर आदमी अपने सरीर की मन की और वाक की अनायास घटने वाली वृतियों के विशे में विचार करे तो उसे अपनी वास्त्विक प्रिवर्ती पहचानने में बहुत साहता मिले पर कौन सोचता है सोचना तो क्या उसे इतना भी पता नहीं चलता कि उसके भीतर नक बढ़ा लेने की जो सहजात वृति है वह उसके पसूतव का प्रमान है उसे काटने की जो प्रिवर्ती है वह उसकी मनुश्यता की निसानी है और यद्देपी पसूतव के चिन उसके भीतर रहे गए हैं और व बढ़ाने की प्रिवर्ती मनुस्यता की विरोधनी है। बारती भाषाओं में प्राय ही अंग्रेजी के इंडिपेंडेंस शब्द का समानार्थक शब्द नहीं वहत होता। सेल्फ डिपेंडेंस कह सकते हैं। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि इतने दिनों तक अंग्रेजी की अनुवर्तीता करने के बाद भी भारतवर्स इंडिपेंडेंस को अनधिनता क्यों नहीं कह सका। उसने अपनी आजादी के जितने भी नामकरन किये सवतंतर्ता, स्वराज्य, स्वाधिन्ता उन सब में स्वय का बंधन अवश्य रखा। यह क्या संयोग की बात है या हमारी समूची परंपरा ही अनजाने में हमारी भाषा की द्वारा प्रकट होती रही हैं। मुझे प्रानी विज्ञान की बात फिर याद आती हैं सहेजात वृती अनजानी स्मृतियों का ही नाम है। स्वराज होने के बाद शर्भावते ही हमारे नेता और विचारसिल नागरिक सोचने लगे हैं कि इस देश को सच्चे अर्थ में सुखी कैसे बनाया जाए हमारे देश के लोग पहली बार यह सब सोचने लगे हों ऐसी बात नहीं है हमारे इतियास बहुत पुराना है हमारे सास्त्रों में इस समश्या को नाना भावों और नाना पहलों से विचारा गया है हम कोई नो सिखुए नहीं है जो रातो रात अंजान जंगल में पहुँचा कर अयरक्षित छोड़ दिये गए हैं हमारे परंपरा महिमामई उत्रादिकार विपुल और संसकार उज्वल ह हमारे अंजाने में भी ये बाते हमें एक खास दिसा में सोचने की प्रेणा देती हैं यह जरूर है कि प्रिस्तितियां बदल गई हैं उपकर्ण नए हो गए हैं और उल्जनों की भी मात्रा बढ़ गई हैं पर मूल समस्याइं बहुत अधिक नहीं बदली हैं भारतिये चित जो आज भी अनधिंता के रूप में नै सोचकर श्वाधिंता के रूप में सोचता है वह हमारे दिर्ग कालिन संसकारों का फल है वह स्वय के बंधन को असानी से नहीं छोड़ सकता अपने आप पर अपने आपके द्वारा लगाया गया बंधन हमारी संसकृति की बड़ी भ भारी विसेशता है मैं ऐसा तो नहीं मानता कि जो कुछ हमारा पुराना है जो कुछ हमारा विसेश है उससे हम चिप्टे ही रहें पुराने का मोह सब समय वांचनिये ही नहीं होता मरे बच्चे को गोध में दवाए रहने वाली बंधरिया मनुष्य का आदर्स नहीं बन सकत कालिदास ने कहा था कि सब पुराने अच्छे नहीं होते सब नए खराब नहीं होते मले लोग दोनों की जाच कर लेते हैं जो हितकर होता है उसे ग्रहन करते हैं और मूड लोग दूसरों के इसारे पर भटकते रहते हैं सो हमें परिक्षा करके हितकर बात सोच लेनी पड़ेगी और अगर हमारे पूर्वसंचित भंडार में वह हितकर वस्तू निकल आए तो इससे बढ़कर और क्या हो सकता है जातियां इस देश में अनेक आई हैं लड़ती जगरती भी रही हैं फिर प्रेम पुर्वक बस भी गई है सभेता की नाना सेडियों पर खड़ी और नाना और मुख करके चलने वाले इन जातियों के लिए एक सामाने धर्म खोज निकालना कोई सहज बात नहीं थी भारत वर्स के रिस्यों ने अनेक प्रकार से इस समस्य को सुलजाने की कोशिस की थी पर एक बात उन्होंने लक्षे की थी समस्त वर्नों और समस्त जातियों का एक सामाने आदर्स भी है वह है अपने ही बंधनों से अपने को बांधना मनुष्य पसू से किस बात में भिन्न है आहार निद्र, आदी पसू सुलब शवभाव उसके ठीक वैसे ही हैं जैसे अन्ने प्रानियों के लेकिन वह फिर भी पसू से भिन्य है, उसमें सैयम है, दूसरों के सुखदुख के प्रती समवेदना है स्रेदा है, तप है, त्याग है यह मनुष्य के शौम के उद्भावित बंधन है, इसलिए मनुष्य जगडे टंटे को अपना आदर्स नहीं मानता गुस्से में आकर चड़ दोडने वाले एविवेकी को बुरा समझता है और वचन, मन तथा सरीर से किये गए एसत्याचरन को गलत आचरन मानता है यह किसी भी जाती या वर्ण या समुदाय का धर्म नहीं है, यह मनुष्य मात्र का धर्म है महा भारत में भी इसलिए निर्वर भाव, शत्ते और एकरोद को सब वर्णों का सामने धर्म कहा है अनित्र इसमें निरंतर दान सिल्टा को भी गिनाया गया है गोतम ने ठीक ही कहा था, मनुष्य की मनुष्यता यही है कि वह सबके सुखदुख को शाहनुगुती के साथ देखता है यह आत्म निर्मित बंदन ही मनुष्य को मनुष्य से बनाता है एहिंसा, शत्ते और एकरोद मुलक धर्म का मूल यही है मुझे आश्चरिय होता है कि अंजान में भी हमारी भाषा में यह भाव कैसे रह गया लेकिन मुझे नाखुन के बढ़ने पर आश्चरिय हुआ अज्यान, सरवत्र आदमी को पचारता है और आदमी है कि सदा उससे लोहा लेने को कमर कसे है मनुस्य को सुक कैसे मिलेगा बड़े-बड़े नेता कहते हैं वस्तमू की कमी है और मसीन बिठाओ, और उत्पादन बढ़ाओ, और धन की व्रद्धी करो और भाई ये उपकरनों की ताकत बढ़ाओ एक बुड़ा था, उसने कहा था बाहर नहीं, बीतर की और देखो हिंसा को मन से दूर करो, मिथ्या को हटाओ क्रोध और द्वेस को दूर करो लोग के लिए कश्ट शहो आराम की बात मत सोचो, प्रेम की बात सोचो आत्मितोशन की बात सोचो, काम करने की बात सोचो उसने कहा प्रेम ही बड़ी चीज है क्योंकि वह हमारे भीतर है उच श्रिंखलिता पसू की प्रिवर्ती है श्वय का बंधन मनुष्य का शवभाव है बुडे की बात अच्छी लगी या नहीं पता नहीं उसे गोली मारती गई आदमी के नाखुन बढ़नी की प्रिवर्ती ही हावी हुई मैं हैरान होकर सोचता हूँ बुडे ने कितनी गहराई से बैठ कर मनुष्य की वास्त्विक चरी तार्ता का पता लगाये था ऐसा कोई दिन आ सकता है जबकि मनुष्य की नाखुनों का बढ़ना बंद हो जाएगा प्राणी सास्त्रियों का ऐसा अनुमान है कि मनुष्य का अनावशक अंग उसी परकार जड़ जड़ जएगा जिस परकार उसकी पोंच जड़ गई है उस दिन मनुष्य की पसूता भी लुप्त हो जाएगी साइद उस दिन वह मरना अस्त्रों का प्रियोग भी बंद कर देगा तब तक इस बात से छोटे बच्चों को परिचित करा देना वांचनिय जान पड़ता है कि नाखुन का बढ़ना मनुष्य की बीतर की पसूता की निसानी है और उसे नहीं बढ़ने देना मनुष्य की अपनी इच्छा है अपना आदर से है बाई ये जीवन में अस्त्र शस्त्रों का बढ़ने देना मनुष्य की पसूता की निसानी है और उनकी बाढ को रूखना मनुष्यतों का तकाजा है मनुष्य में जो घ्रणा है जो अनायास बिना सिखाए आ जाती है वह पसूत्व का धोतक है और अपने को सहियत रखना दूसरे के मनुभाओं का आदर करना मनुष्य का श्वय धर्म है बच्चे यह जाने तो अच्छा हो कि अभ्यास और तप से प्राप्त वस्तुएं मनुष्य की महिमा को सुचित करती है सफलता और चरितार्ता में अंतर है मनुष्य मरनाश्त्रों के संचैन से बाईए उक्करणों के बाहुले से उस वस्तु को भी पा सकता है जिसे उसने बड़े आडंबर के साथ सफलता का नाम दे रखा है परन्तु मनुष्य की चरितार्ता प्रेम में है, मैत्री में है, त्याग में है अपनी को सबसे मंगल के लिए नीसेस भाव से देने में है नाखुनों का बढ़ना मनुष्य की उस अंद सहजात वृति का परिनाम है जो उसके जीवन में सफलता ले आना चाहती है उसको काट देना उस श्वय निर्धारित आत्मबंधन का फल है जो उसे चरितार्ता की ओर ले जाती है नाखुन बढ़ते हैं तो बढ़े, मनुष्य उन्हें बढ़ने नहीं देगा आर पीसे से जुड़े वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें, धन्यवाद